Hello friends, welcome to hemanshi's world. Friends, आज मैं आपके लिए एक होम रेमेडी वीडियो लेके आई हूँ। बहुत टाइम से रिक्वेस्ट आ रही थी मेरे चैनल पे कि आप मैम कोई होम रेमेडी बताइए, हेयर से रिलेटेड कुछ होम रेमेडी बताइए, तो आज मैं वही वीडियो लेके आई हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक बहुत ही simple, easy and quick home remedy बताने वाली हूँ, जिसको आपको सिर्फ वीक में वन टाइम इस्तेमाल करना होगा और इससे आपकी dandruff क्योर होगी, बालों का झड़ना रुक जाएगा, बालों में जो डलनेस आ जाती है, शाइन की कमी आ जाती है, वो भी क्योर हो जाएगा। इसके साथ साथ फ्रेंड्स, जो बाल जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं जिन लोगों के, या पैचेस बन जाते हैं जिन लोगों के, जैसे गैप्स बन जाते हैं बालों में, तो वो भी कम होंगे इससे और बहुत ही मजबूत हो जाते हैं, बालों का गिरना रुक जाता है। तो आइए देखते हैं ये होम रेमेडी, बहुत ही सिंपल से इंग्रेडिएंट्स हम इसको बना के तैयार करेंगे। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ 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 लाइक का बटन ज़रूर क्लिक कीजिएगा, SHARE कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ व्हाट्सएप एंड फेसबुक ग्रुप्स में, ताकि वो भी इसको बनाएं और फ़ायदा उठा सकें इसका। कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं हमेशा से आपके कमेंट्स का इंतज़ार करती हूँ और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video, let's start it.
Video start करने से पहले अगर आप इस चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ ये लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट मिलती रहे और ये बिल्कुल फ्री है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं आपको आज एक पैक बता रही हूँ, एक हेयर पैक बता रही हूँ। इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने तीन चम्मच के करीब मेहंदी ली है। यहाँ पे मैंने नॉर्मल हिना पाउडर आता है जो वो लिया है। इससे बालों में बहुत ही अच्छी शाइन आ जाएगी, बहुत ही ज़्यादा कंडीशनिंग के लिए अच्छा होता है हिना। फ्रेंड्स, अगर आपके बालों में ड्राइनेस बहुत ज़्यादा है तो आप हिना का इस्तेमाल कीजिए, बहुत ही अच्छा होता है कंडीशनिंग के लिए। इसके साथ साथ देखिए यहाँ पे मैंने शिकाकाई ली है। ये देखिए शिकाकाई की डंडी है, इस तरीके से मार्केट में सूखी अवेलेबल है। शिकाकाई बहुत ही अच्छी होती है बालों के लिए, ये बालों की जड़ों को मजबूत करती है। इसके साथ साथ यहाँ पे मैंने आंवला लिया है। आंवला एज यू ऑल नो सूखा आंवला है ये, तो एज यू ऑल नो आंवला बहुत ही अच्छा होता है बालों के लिए। इससे बाल धीरे धीरे अगर आप यूज़ करते रहेंगे तो काले भी होने लगते हैं। तो यहाँ पर मैंने पाँच से सात सूखे आंवले लिए हैं और दो से तीन डंडियाँ शिकाकाई की ली है, तीन चम्मच के करीब मेहंदी ली है। इसके साथ साथ देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ एक चम्मच भर के दाना मेथी ली है। दाना मेथी बहुत ही अच्छी होती है, dandruff क्योर करती है, ईचिंग ख़त्म होती है इससे। इसके साथ साथ बालों की रीग्रोथ के लिए भी मेथी दाना बहुत ही अच्छी होती है। इससे भी बाल धीरे धीरे अगर आप यूज़ करेंगे तो काले होने लगेंगे। तो यहाँ मैंने तीन चम्मच मेहंदी ली है और इसके साथ साथ सूखी हुई शिकाकाई और आंवला लिया है और एक चम्मच के करीब मेथी ली है। तो फ्रेंड्स अभी हम क्या करेंगे, ये जो मेथी दाना है और शिकाकाई आंवला है इसको हम पीस लेंगे। तो पीस के हम इसको बिल्कुल बारीक पाउडर बना लेंगे। तो यहाँ मैंने मेथी दाना को मिक्सी जार में डाल दिया है और इसके साथ साथ ये शिकाकाई और आंवला है जो इसको भी डाल दिया है। अब इसको हम बिल्कुल बारीक पाउडर बना लेंगे इसका।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको पीस लिया है और इसका देखिए बिल्कुल बारीक पाउडर बन गया है। थोड़े बहुत अगर पार्टिकल्स रह गए हैं तो कोई बात नहीं, चलेगा। तो ये देखिए इस तरीके से पिस भी गया है अच्छे से और इसके बाद इसको हम मेहंदी में मिक्स कर देंगे। तो इन टोटल देखिए तीन चम्मच के करीब मेहंदी है और तीन चम्मच के करीब ही हमारा शिकाकाई और मेथी दाना और आंवला का पाउडर बन गया है। तो ये बराबर बराबर मात्रा में मैंने लिया है। आप चाहें तो इसको स्टोर करके एयर टाइट जो डब्बा आता है उसके अंदर भर के रख सकते हैं और काफ़ी लंबे टाइम तक इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके बाद मैं आपको आगे के इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ। तो ये तो आ, हमारा पाउडर बन गया है और इसके बाद देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कलौंजी का तेल मैंने लिया है। कलौंजी का तेल एज यू ऑल नो बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। यहाँ मैं ले रही हूँ नेचर श्योर कंपनी का 100% प्योर कोल्ड प्रेस्ड ऑयल। तो ये बहुत ही अच्छा है स्किन के लिए, बालों के लिए। इसके रेगुलर इस्तेमाल से फ्रेंड्स जो बाल हैं वो बहुत ही ज़्यादा लंबे होते हैं, घने होते हैं। एलोपेशिया की जिनको दिक्कत होती है, बार बार बाल झड़ते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा है ऑयल। और साथ साथ इससे ये होगा कि अगर आप इसका कंटिन्यू यूज़ करेंगे तो जो सफ़ेद बाल हैं वो भी धीरे धीरे काले होने लगेंगे। तो ये बहुत ही अच्छा ऑयल है, हंड्रेड परसेंट प्योर ऑयल है। और अगर आप चाहें तो इस कंपनी का यूज़ कीजिए, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से जाके आप इसको ईजीली परचेज़ कर सकते हैं। बहुत ही कम प्राइस में आपको ये मिल जाएगा।
कलौंजी का जो तेल है फ्रेंड्स, इसमें डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये वाली जो रेमेडी है इसके अंदर कलौंजी का तेल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाएगा। इससे जो है आपका जो ये पैक बनेगा वो बहुत ज़्यादा Effective हो जाएगा और कलौंजी के तेल से जो शाइन आएगी बालों में वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आएगी। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर हम तीन चम्मच के करीब कलौंजी का जो तेल है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप ये बहुत ज़्यादा बना रहे हैं और बना के या बॉटल में भर के रख रहे हैं तो तेल उस वक्त ना मिक्स कीजिए, ड्राई इंग्रेडिएंट्स बना के और आप अलग से स्टोर करके रख लीजिए। और जब इस्तेमाल करना हो तो इस तरीके से तेल इस्तेमाल कर लीजिए इसके अंदर मिक्स करके। कलौंजी का जो तेल है एक बार आप मंगा लेंगे तो आपका कम से कम चार से पाँच महीने तक चल जाएगा और ये बहुत ही अच्छा है, अमेजिंग रिजल्ट्स देता है। तो फ्रेंड्स, इसके अलावा मैंने दो से तीन चम्मच दही ली है इसको लिक्विड करने के लिए। दही भी बहुत ही अच्छी होती है हेयर्स के लिए, इसमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है, कंडीशनिंग बहुत ही अच्छी करती है दही, तो बालों के लिए बहुत ही अच्छी है। तो मैंने दो से तीन चम्मच भर के इसके अंदर दही डाल दी है और ये अभी मुझे ड्राई लग रहा है तो इसके अंदर क्योंकि मैं अभी के अभी इस्तेमाल कर रही हूँ और अभी चल रही हैं सर्दियाँ, तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा गर्म पानी मिक्स किया है ताकि जो मेहंदी के अंदर मैंने इंग्रेडिएंट सारे मिक्स किए हैं वो अच्छे से आपस में मिक्स हो जाएँ। तो आधा कप के करीब इन टोटल मैं इसके अंदर पानी डाल रही हूँ और मैं गुनगुना से गर्म थोड़ा पानी डाल रही हूँ ताकि ये थोड़ा सा मिक्सचर है जो गर्म हो जाए। और सर्दी है तो मुझे बहुत जल्दी सर्दी हो जाती है मेहंदी या कुछ भी लगाने से सर पे, तो लगाने में दिक्कत ना आए और सर्दी ना हो सर पे, इसलिए थोड़ा सा गर्म पानी मैंने मिक्स किया है। आप चाहें तो ठंडा पानी भी मिक्स कर सकते हैं। आप इसको मिक्स करके लोहे की कढ़ाई में ओवरनाइट भी रख सकते हैं। अगर आपको कलर करना है बालों में, हल्का सा कलर चाहिए, और सुबह आप इसके अंदर ऑयल मिक्स कीजिए और उसके बाद आप इसको अप्लाई कीजिए। फ्रेंड्स, आपको इसको एक घंटे के लिए अप्लाई करके रखना होगा बालों में। स्कैल्प पे स्पेशली लगाना ज़रूरी है ताकि जो स्कैल्प है उस पर अच्छे से इसका सारी जो हर्ब्स इसके अंदर हमने डाली हैं उसका इफ़ेक्ट आए। और उसके बाद आप नॉर्मल पानी से धो लीजिए या शैम्पू भी कर सकते हैं और वीक में एक बार इसको इस्तेमाल कीजिए, इसके बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स होते हैं। तो I hope friends आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेमेडी अच्छी लगी है तो प्लीज़ ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ट्राई करें तो मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। और भी कोई अगर ब्यूटी रेमेडीज़ आपको जाननी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपके कमेंट्स का हमेशा से इंतज़ार करती हूँ। तो जल्दी कीजिए कमेंट्स, मैं इंतज़ार कर रही हूँ।
होप आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर क्लिक कीजिए, SHARE कीजिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ व्हाट्सएप एंड फेसबुक ग्रुप्स में ज़्यादा से ज़्यादा। कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं हमेशा से आपके कमेंट्स का इंतज़ार करती हूँ और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं ऐसी ही किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
और फ्रेंड्स, ये कुछ दूसरी रेसिपीज़ हैं हमारे चैनल की जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.